नमस्कार, मैं दीप्ति सिंह राजपूत आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे आज के इस कार्यक्रम में, जो कि गणित विषय पर आधारित है।
दीदी इधर देखिए।
बच्चों, आज हम गणित विषय के अंतर्गत अवर्गीकृत आंकड़ों से समांतर माध्य ज्ञात करना जानेंगे और इसकी जानकारी देने के लिए आज हमारे स्टूडियो में हमारे साथ हैं श्री प्रवीण कांडपाल जी। तो कांडपाल जी, सबसे पहले आपको नमस्कार। आज हमारे बच्चों को इसके बारे में जानकारी दीजिए।
जी। बच्चों, तुम लोगों ने सबसे पहले बताऊँ समांतर माध्य होता क्या है, ठीक है ना? तो अपनी कक्षा में आप लोगों ने इसे औसत के नाम से भी जाना होगा।
जी।
हम्म, जानते हैं औसत पढ़ा होगा हमने?
जी।
चलिए, नहीं पढ़ा आपने। अक्सर टेलीविजन में मैच आता है, हम्म, तो उसमें सचिन तेंदुलकर खेलने आ रहा है, तो जो कमेंटेटर होता है वो बताता है कि सचिन तेंदुलकर ने पिछले मैचों में इतने औसत से रन बनाए, ठीक है ना?
जी। जी। जी।
तो समांतर माध्य की ही बात हो रही है, ठीक। अब जैसे समांतर माध्य होता क्या है,
जी।
हम्म, वो हम बताते हैं पहले आपको। जब हमारे पास वर्गीकृत आंकड़े हों, यहाँ पर दो बातें हमारे पास, वर्गीकृत आंकड़े भी होते हैं और अवर्गीकृत आंकड़े भी हमारे पास होते हैं, ठीक है ना?
जी। जी।
तो वर्गीकृत आंकड़े में जैसे तुमने कहा संख्या एक दो तीन चार,
जी।
इनका हमें समांतर माध्य ज्ञात करना है, ठीक है ना?
जी।
तो क्या क्या संख्या बोली मैंने?
एक दो तीन चार,
एक दो तीन चार।
चार संख्याएँ बोली, ठीक है। तो इनको सबसे पहले हम जोड़ेंगे। इनको क्या करेंगे हम?
जोड़ेंगे।
एक दो तीन और चार को जोड़ेंगे, ठीक है।
जोड़ लेंगे।
अब कुल कितनी संख्याएँ हैं?
ये कुल कितनी संख्या?
चार संख्याएँ, है ना?
चार
तो संख्या चार जो है उसको हम जो कुल जोड़ आएगा उसको चार से हम भाग कर देंगे, तो क्या मिल जाएगा हमको? समांतर माध्य,
संख्या।
समांतर माध्य।
ठीक है ना? तो यहाँ तो मैंने कितनी संख्याएँ बोली थी आपसे?
एक चार।
चार संख्याएँ,
चार संख्याएँ, ठीक है।
जी।
तो इन संख्याओं में एक दो तीन चार हमने जो देखा ये वर्गीकृत आंकड़े हैं, ठीक है ना?
जी।
अब यही बात अवर्गीकृत आंकड़ों के लिए तरफ चलते हैं हम लोग लेकर के, ठीक है।
जी।
तो अवर्गीकृत आंकड़े जो होते हैं उसमें संख्या एक पाँच बार आ जाएगी, ठीक है ना,
जी।
मतलब एक ही संख्या कई बार आ जाती है।
कई बार आ जाएँगी। अब संख्या दो भी पाँच बार आ जाएँगी, ठीक है। संख्या तीन भी पाँच बार आ गई। तो बच्चों हमको जोड़ने में कैसे दिक्कत हो जाएगी, देखना अभी हम बता रहे हैं आपको, है ना।
ध्यान से देखो।
हमने कहा एक संख्या जो है वो पाँच बार आ रही है, तीन चार और पाँच।
पाँच,
इसी प्रकार से हमने कहा संख्या दो तीन बार आ गई। ठीक? इसी प्रकार से हम कह रहे हैं कि संख्या तीन जो है वो चार बार आ गई।
चार बार आ गई।
ठीक है? और इसी प्रकार से संख्या चार जो है वो पाँच बार आ गई। ठीक?
हम्म।
जी।
अब इन, ये तो हमने केवल इतनी संख्याएँ ली हैं, चार संख्याएँ जो ली हमने, वो एक कम आवृत्ति की ली है।
हम्म।
जैसे एक पाँच बार हमने कहा आई है, आवृत्ति हो रही है।
हम्म।
दो तीन बार।
दो तीन बार आवृत्ति कर रहा है,
तीन बार।
तीन।
संख्या तीन चार बार आवृत्ति कर रहा है, और संख्या चार जो है पाँच बार आवृत्ति कर रहा है।
तीन चार बार।
बच्चों अगर मैं इसको तुमको बोलूं जोड़ दो तो समय लगेगा जोड़ने में, जोड़ने में समय लगेगा ना, ठीक है ना।
जी। जी।
तो ये क्या हो गया, जोड़ने में अधिक समय लेगा। अभी तो आंकड़े कम है हमारे पास, अभी ये आंकड़े और बढ़ जाएँगे तो हमको जोड़ने में टाइम लगेगा, लगेगा ना। तो हम इनको अब इस समय जो है ये है, ये आपके पास क्या है, वर्गीकृत है। अब इनको अवर्गीकृत में हम लोग ला रहे हैं, तो हम साधारण सा तरीका एक बनाते हैं। जो संख्या जितनी बार आती है, मान लो जैसे एक कितनी बार हमारे पास आई, पाँच
पाँच बार।
पाँच बार।
बार, है ना। तो अब की बार हमने कहा सबसे पहले संख्याएँ जो है उनको x नाम दे दिया हमने, ठीक है, एक्स आई, आई का तात्पर्य यहाँ पर जितनी बार होंगी, वन एक दो तीन चार पांच, जितनी बार आएँगी।
जी।
जितनी बार हम उसको
उसके बाद हमने एक सारणी बनाई जिसे हम F से दिखाते हैं, इसे हम कहते हैं बारंबारता, बारम,
क्या कहते हैं?
बारंबारता।
ठीक है ना। तो जैसे मैंने कहा कि संख्या एक कितनी बार आई थी,
पाँच
पाँच बार।
पाँच बार, ठीक है।
पाँच बार आए थे। जी।
उसी तरीके से संख्या दो
तीन बार।
तीन बार आई
तीन बार।
तीन बार आई थी।
थी, संख्या तीन
चार बार आई थी।
चार
चार बार आई थी, और संख्या चार पाँच बार आई थी।
पाँच बार आई जी।
यही बात है ना। अब यहाँ पर संख्या एक जो है वो पाँच बार आई हुई है,
जी।
हम्म।
जी।
ठीक है।
जी।
तो जोड़ेंगे हम, एक को पाँच बार जोड़ेंगे तो पाँच मिलेगा उत्तर, मिलेगा ना,
पाँच मिनट।
जी।
एक को पाँच बार जोड़ेंगे तो पाँच।
ठीक है। तो अब पिछला तरीका जो हमने बोला था, सबको एक साथ जोड़ के लिखा था, वो एक लंबी विधि थी,
हम्म।
जी।
ठीक है ना, उसमें समय लग रहा था।
जी।
लेकिन अब देखो, अगर हम एक और सारणी तैयार कर रहे हैं जिसे हम कहते हैं F और X का गुणा, इन दोनों सारणियों को गुणा कर लेते हैं। तो एक और पाँच को जब गुणा करेंगे तो कितना उत्तर आएगा, पाँच उत्तर आएगा, ठीक है ना।
फाइव। फाइव।
और दो और तीन को अगर गुणा करेंगे तो उत्तर कितना आएगा, छह आएगा।
सिक्स।
ठीक है ना? और अगर पिछले तरीके से बात करते हैं हम तो दो को कितनी बार जोड़ना पड़ता?
सेवन।
तीन बार जोड़ना पड़ता। दो को तीन बार जोड़ते तो दो धन दो धन दो करना पड़ता।
दो को तीन बार जोड़।
समय ज़्यादा लग रहा था। लेकिन यहाँ देखो हमने इसको सरल तरीके से बता दिया। दो और तीन का गुणा करें तो उत्तर कितना आएगा? छह, यानी कि दो को हाँ दो को अगर तीन बार, ठीक है ना?
मतलब उत्तर एक ही आएगा, बस ये है सरल तरीका है ये उसका।
दो को अगर हम तीन बार जोड़ने के बजाय दो को तीन से गुणा कर दें तो हमको उत्तर कितना मिल जाएगा? छह, ठीक है ना?
छः।
उसी तरीके से हमने कहा तीन को कितनी बार जोड़ना पड़ता वहाँ पर हमको?
सेवन सेवन।
तीन को चार बार जोड़ना।
चार बार।
चार बार जोड़ना पड़ता तो उत्तर बारह मिलता मिलता ना?
जी।
तो यहाँ पर भी तीन को किससे गुणा कर दिया गया? चार से, तो उत्तर कितना मिला हमको?
चार से। बारह।
बारह मिला।
जी।
इसी तरीके से चार को पाँच बार जोड़ते समय लिखेंगे चार धन चार, इस तरीके से, तो एक जगह लेगा, जगह लेगा और जोड़ने में दिक्कत भी होगी।
चार धन जगह लेगा जरा।
लेकिन अगर हम यहाँ देखें चार गुणा पाँच कर दे कितना हो जाएगा?
बीस।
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 तरीका आसान है।
जी।
तो हम लोगों ने यहाँ पर कितना कर दिया?
बीस।
बीस।
बीस कर दिया ना?
समझ आ रहा है आप लोगों को?
हाँ।
बात समझ आ गई?
जी।
तो ये जो हमने यहाँ पर आंकड़े, यहाँ आंकड़े लिखे हैं और ये आंकड़े जितनी बार आए हैं उनको सामने हमने लिख दिया है, ठीक है?
जी। जी। जी।
हम्म।
उसको
तो ये जो कहलाती है बारंबारता सारणी कहलाएगी। क्या कहलाएगी?
बारंबार।
बारंबारता सारणी।
बारंबारता सारणी,
जितनी बार उसको आवृत्ति हो रही है
जिसकी आवृत्ति हो रही है, उस संख्या की आवृत्ति जितनी बार हो रही है उसको हम बारंबारता सारणी में लिख लेते हैं,
बारंबार।
सारणी।
ठीक है? तो हमने क्या कर दिया, ये इतनी सारणी जो तैयार हो गई हमारी, ये हो गए हमारे अवर्गीकृत आंकड़े,
अवर्गीकृत अवर्गीकृत आंकड़े।
क्या हो गया? अवर्गीकृत आंकड़े।
ठीक है ना? इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है।
जी। जी।
अब हमने आज हम आपको बता रहे हैं समांतर माध्य निकालना, अवर्गीकृत आंकड़ों का समांतर माध्य ज्ञात करना, यही बता रहे हैं आपको हम,
समांतर
जी।
ठीक है।
जी।
तो अब हम यहाँ पर सबसे पहले हम लोगों ने कहा था, जब हम सूत्र लिखते थे पिछली कक्षा में हमने पढ़ा कि समांतर माध्य में जो वर्गीकृत आंकड़े होते हैं उनका समांतर माध्य कैसे निकलता है। उनका समांतर माध्य निकलता है जितनी भी संख्याएँ हैं उनको जोड़ लें और जितनी बार आवृत्ति हुई है, जितनी संख्याएँ हैं उससे भाग कर दें,
उससे गुणा कर
भाग कर दिया।
ठीक है ना। जैसे अभी उदाहरण दिया था एक दो तीन चार, इनको जोड़ लिया और चार से हमने क्या कर दिया, भाग कर दिया, ठीक है।
हम्म। उसको भाग कर दिया।
तो ये तरीका भी वही तरीका है, ये भी जो हम पढ़ रहे हैं वही तरीका, हम करेंगे कुछ ऐसा ही, लेकिन हमने यहाँ पर बारंबारता सारणी की मदद से इस सवाल को थोड़ा छोटा कर दिया है। करना वही है हमको, ठीक है ना,
करना वही काम है, हमने उसको गुणे करने के उससे छोटा कर दिया है, स्थान कम घेरेगा ये।
छोटा कर दिया, ठीक है ना।
जी।
अब देखो एक को हमने कितनी बार जोड़ा था?
पाँच।
पांच बार। तो ये सारणी जो हमको दिखा रही है ये इन संख्याओं की आवृत्ति के साथ जोड़ दिखा रही है।
जी।
ठीक है ना? तो एक को पाँच से गुणा करने पर पाँच प्राप्त हुआ। ठीक?
जी।
सही है ना?
जी।
यानी कि एक को पाँच बार जोड़ेंगे तो पाँच ही मिलेगा। पाँच लिख दिया हमने सीधा। एक धन एक ना दिखा करके सीधा पाँच लिखा। दो को तीन बार गुणा करके उत्तर कितना मिला?
छह।
फिर तीन को चार बारह। और चार को पाँच से गुणा करने पर बीस। मिला?
जी।
तो ये जो छोटी संख्या यहाँ पर दिख रही है पाँच छह बारह बीस ये हमारे पास इन्हीं संख्याओं का जोड़ है।
जी। जी।
आवृत्ति के साथ।
समझ आ रहा है?
जी।
बात समझ रहे हो?
जी।
तो इनको हम क्या करेंगे अब इन संख्याओं को हम जोड़ लेंगे। ये पाँच छह बारह और बीस को हम लोग जोड़ लेंगे। बात समझ आ गई? तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास? कुल जोड़ हो जाएगा। बात समझ रहे हो? अब आप बताओ भाग किससे करते थे हम लोग? भाग किससे करते थे हम लोग? जितनी बार संख्या आए जितनी बार संख्या आए चार संख्या होंगी चार से भाग करेंगे। दस होंगी तो दस से भाग करेंगे। बीस होंगी तो बीस से भाग करेंगे।
एक होंगी तो एक से।
एक से भाग करेंगे। अब ये बताओ हमको ये जो पाँच तीन चार पाँच ये क्या आया है? ये आवृत्ति है बारंबारता है। इतनी बार संख्याएँ आई हैं तो ये क्या हो जाएगा? कुल कितनी संख्याएँ थी? इससे हमें प्राप्त हो जाएगा कि कुल कितनी संख्याएँ थी। ठीक है ना? तो अब क्या करेंगे? इस सारणी का जो जोड़ होगा ठीक? उसको किससे भाग कर देंगे?
पाँच
ना पाँच से नहीं इस सारणी के जोड़ से भाग कर देंगे।
भाग कर देंगे जी।
बात समझ में आया?
उस सारणी के जोड़ को इस सारणी के जोड़ से भाग कर देंगे।
हाँ। क्योंकि भाई ये तो हमको दिखा रहा है कि ये संख्या कितनी बार आई है और उतनी बार जोड़ी जाएगी है ना? तो ये हमारे पास कुल संख्याएँ हैं। ठीक है? तो इसके इस सारणी के जोड़ को इस आवृत्ति की सारणी से हम भाग कर दे तो हमें समांतर माध्य प्राप्त हो जाएगा। ठीक है? अवर्गीकृत आंकड़ों का समांतर माध्य हमें क्या हो जाएगा? प्राप्त हो जाएगा। बात समझ में आ गई आपको? एक बार और उदाहरण देखते हैं। ठीक है? थोड़ा बड़ा उदाहरण क्योंकि अभी तो हमने संख्याएँ ली थी छोटी छोटी ठीक? आप समझना बात को। ये कक्षा सात के छात्र हैं ठीक है ना? उनके ये कुछ प्राप्तांक हैं उनको कुछ नंबर मिले। ठीक है? यहाँ पर ये प्राप्तांक जैसे चौंतीस नंबर किसी बच्चे को चौंतीस नंबर मिले ठीक है ना? तो ऐसे कक्षा में कितने बच्चे हैं जिनको चौंतीस नंबर मिले?
सात।
सात।
सात बच्चे हैं है नहीं? सात बच्चे। अब मैं आपसे कहूँ चौंतीस को सात बार जोड़ो तो समस्या हो जाएगी थोड़ी सी।
चौंतीस।
समय लगेगा।
जी।
टाइम लगेगा ना?
जी।
तो यहाँ हम जोड़ेंगे नहीं यहाँ हम बुद्धिमानी क्या दिखाएँगे? हम चौंतीस को सात से गुणा कर लेंगे।
गुणा कर लेंगे।
ठीक है ना? तो ये जो सारणी हमारे पास प्राप्त हो जाएगी इसको हम नाम दे देंगे एफ़ गुणा एक्स सारणी। अर्थात हमने इस तालिका को और इस तालिका को गुणा कर लिया।
जी।
तो देखो पहली संख्या 34 को सात बच्चों से अगर हम गुणा करते हैं तो ये हमें उत्तर प्राप्त होता है।
जी।
ठीक है? चौंतीस को सात बार जोड़ने की आवश्यकता नहीं पड़ी हमको। सात से गुणा करके हमने काम चला लिया। तो किया भी सही है? सात बार जोड़े या सात बार गुणा करें?
उत्तर उत्तर एक ही आना
उत्तर एक ही आएगा। सात से गुणा करें उत्तर तो एक ही आएगा ना? इसी तरीके से हमने कहा पैंतीस जिनको अंक मिले हैं बच्चों को वो कितने बच्चे कक्षा में? तीन। तो पैंतीस को तीन बार नहीं जोड़ेंगे। पैंतीस को तीन से गुणा कर देंगे। सरल पड़ेगा ना? तो ये प्राप्त हो जाएगा। छत्तीस को हम अगर छत्तीस जो है नंबर पाया है बच्चे ने वो कक्षा में कितने बच्चे हैं बताएँगे जरा? तीन। बच्चे हमारे पास है। है नहीं? तो इन दोनों संख्याओं को हम गुणा करेंगे तो हमें उत्तर प्राप्त हो जाएगा। ठीक है ना? फिर उसी तरीके सैतीस अंक पाने वाले कितने बच्चे हैं?
पाँच।
पाँच बच्चे हैं।
जी।
तो हम इसको गुणा कर दें पाँच से।
जी।
ठीक है? इस सारणी में हम लिख लेंगे।
जी।
फिर अड़तीस को दो से गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा छिहत्तर। होगा? अभी बताओ मुझको फिर से एक बार पूछता हूँ तुमसे अड़तीस लिखा है यहाँ पर ये किसको दिखा रहा है?
ये मार्क्स दिखा रहा है।
हाँ बच्चों के प्राप्तांक को दिखा रहा है है ना? अब अड़तीस अंक वाले कितने बच्चे हैं?
दो।
दो बच्चे हैं। ये दिखा रहा है कि ये दो बच्चे हैं।
जी।
ठीक है? तो हमने इस सारणी को क्या कर दिया? इन सभी संख्याओं को जोड़ दिया क्योंकि ये तो कुल कक्षा में जितने नंबर आए सबके नंबर मिला करके हमको मिल गया।
सबका जोड़।
जी।
712 ठीक है ना?
जी।
तो यहाँ पर एक चिन्ह दिखा रहे हैं हम यहाँ पर ये सिग्मा। इसे बोलते हैं जोड़ का चिन्ह।
जी।
क्या बोलते हैं इसको?
जोड़ का चिन्ह।
सिग्मा बोलते हैं।
सिग्मा। ये जोड़ का चिन्ह होता है उसे सिग्मा बोलते हैं।
सिग्मा बोलते हैं। तो सिग्मा एफ़ एक्स लिखा हमने।
जी।
इसका मतलब है कि एफ़ सारणी और एक्स सारणी को जोड़ के प्राप्त जो सारणी हमको मिलती है उन सबको क्या कर दें? जोड़ दें।
जोड़ दे जी।
बात समझ आया?
जी।
ठीक है?
जी।
अब सात तीन तीन पाँच दो ये क्या है? सात तीन तीन पाँच दो ये क्या है?
ये, कुल बच्चे,
ये कक्षा में कुल बच्चे हैं।
कुल बच्चे हाँ।
है ना? कक्षा में कुल बच्चे हैं।
किनको मार्क्स मिले हैं।
यही बात तो हुई? है ना?
जी।
तो अब इन कुल को हम लोग जोड़ लेंगे।
जी।
क्योंकि कुल यही तो होंगे।
जी।
है ना?
जी।
इनको हम जोड़ लेंगे। अब जोड़ने के बाद हम लोग एक सूत्र लगाते हैं सिग्मा एफ़ एक्स बटे कुल संख्याएँ।
कुल संख्या
और कुल बच्चे कितने हैं? इतने बच्चे हैं।
बच्चे
अर्थात कितने बच्चे हैं? बीस बच्चे हैं।
बीस बच्चे हैं।
है नहीं?
जी बीस बच्चे।
तो अब क्या करें? इस जोड़ को हम लोग बीस से क्या कर दें? भाग कर दें।
भाग कर दे।
कर देना?
तो हमें जो उत्तर प्राप्त होगा वो क्या कहलाएगा? समांतर माध्य।
समांतर मात्र।
वो क्या कहलाएगा? समांतर माध्य।
समांतर मात्र।
माध्य।
माध्य।
ठीक है ना? बात समझ आई? तो ये किस तरीके से हमने समांतर माध्य निकालना सीखा आज?
जी।
अवर्गीकृत आंकड़ों का समांतर
आंकड़ों का समांतर
माध्य।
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 बात समझ आया?
समझ में आया आप लोगों को?
जी।
बात समझ आई ना आपको?
जी।
ठीक है, तो अब तुम लोग अपने पुस्तक में सवाल देखोगे तो समझ जाओगे,
जी। जी।
समांतर माध्य आप निकाल लेंगे।
है ना? जब ज्यादा संख्याएँ होंगी तो हम लोग उनको क्या कर दें, एक जगह से गुणा नहीं, उनको पहले इकट्ठा कर लें।
गुणा। इकट्ठा।
इकट्ठा करने के बाद जोड़ने की बजाय हम जितनी बार आए उतनी बार गुणा कर लें,
उनको गुणा कर देंगे।
जी।
और
जोड़ने से वो जगह ज़्यादा घेरेगा और समय भी हमारा ज़्यादा लगेगा।
है ना? तो इस तरीके से हम लोग ये क्या करेंगे, अवर्गीकृत आंकड़ों का समांतर माध्य ज्ञात करना सीख लिए।
सीख लिया। आप लोगों को समझ आया ये अच्छे से?
बात समझ आई?
जी।
समझ में आया?
जी।
तो ये बेटा आप लोगों का कुछ था इस तरीके से।
तो अब आपको अपनी कक्षा में परेशानी तो नहीं होगी समांतर माध्य ज्ञात करने में?
नहीं।
तो आज आप लोगों ने जाना कि अवर्गीकृत आंकड़ों से समांतर माध्य कैसे ज्ञात किया जाता है। अब हम अपनी अगली मुलाकात में किसी ऐसे ही रोचक बिंदु के साथ एक बार फिर से आपके समक्ष उपस्थित होंगे। आज बस इतना ही।